नमस्कार दोस्तों, भारत ने तीसरा टेस्ट बड़े अंतर से जीता। जी हां, भारत ने 434 रन से जीता राजकोट टेस्ट। रन के अंतर से सबसे बड़ी जीत, यशस्वी का दोहरा शतक, Jadeja player of the match. दोस्तों आपको बताएं कि राजकोट में पांच रन के पहाड़ जैसे टारगेट का सामने टीम इंग्लैंड 122 रन पर ही ऑल आउट हो गई। जी हां दोस्तों, भारत ने रिकॉर्ड 434 रन से तीसरा टेस्ट जीता और सीरीज में दो एक से बढ़त बना ली। चौथा टेस्ट तेईस फरवरी से रांची में खेला जाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि रविंद्र जडेजा ने दूसरी पारी में पांच विकेट लिए। उन्होंने पहली पारी में सेंचुरी भी लगाई। जडेजा ने मैच में कुल सात विकेट लिए और पहली पारी में शतक के बदौलत और इस प्रदर्शन के लिए उन्हें प्लेयर ऑफ द मैच का अवार्ड दिया गया। जी हां, टीम से युवा Yashasvi Jaiswal ने दोहरा शतक लगाया दूसरी पारी में। निरंजन शाह स्टेडियम में भारत ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग चुनी। पहली पारी में भारतीय टीम ने 445 रन बनाए और इंग्लैंड टीम ने पहली पारी में 319 रन बनाए। भारत ने दूसरी पारी में 430 रन बनाए चार विकेट के नुकसान पर। जी हां दोस्तों, भारत की सबसे बड़ी जीत, भारत ने 434 रन से इंग्लैंड को हराया। रन के अंतर से यह टीम इंडिया की सबसे बड़ी जीत रही। इससे पहले भारतीय टीम ने 2021 में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में न्यूजीलैंड को तीन सौ बहत्तर रन से हराया था। इंग्लैंड के खिलाफ इससे पहले भारतीय टीम की सबसे बड़ी जीत 317 रन की थी। भारतीय टीम ने 2021 में चेन्नई के मैदान पर इंग्लैंड को हराया था 317 रन से। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि चौथे दिन Shubman Gill, कुलदीप ने इंग्लैंड को परेशान किया। भारत ने एक सौ छियानवे रन पर दो विकेट के स्कोर से चौथा दिन खेलना शुरू किया और Shubman Gill ने पैंसठ और Kuldeep Yadav ने तीन रन के निजी स्कोर से अपनी पारी आगे बढ़ाई। Shubman Gill इक्यानवे रन और Kuldeep Yadav 27 रन बनाकर आउट हो गए। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि तीसरे दिन का खेल समाप्त होने से पहले Yashasvi Jaiswal रिटायर्ड आउट हुए थे, फिर वो बैटिंग करने उतरे और उन्होंने दोहरा शतक लगाया और सरफराज खान के साथ एक सौ बहत्तर रन की पार्टनरशिप की। सरफराज ने डेब्यू टेस्ट में लगातार दूसरी पारी में 50 लगाई है। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि टीम इंडिया ने 434 रन चार विकेट के नुकसान पर अपनी दूसरी पारी डिक्लेयर की थी। यशस्वी 214 और सरफराज खान अड़सठ बनाकर नॉट आउट लौटे। आपको बताएं कि टीम ने पहली पारी में 126 रन की बढ़त बनाई थी। भारतीय टीम ने 126 रन की बढ़त बनाई थी पहली पारी के आधार पर, इसलिए इंग्लैंड को पांच रन का टारगेट मिला। जी हां दोस्तों, बड़ा टारगेट के सामने इंग्लैंड की टीम टिक नहीं सकी और दूसरा सेशन खत्म होने तक भारतीय टीम ने 18 रन के स्कोर पर इंग्लैंड के दो विकेट चटका लिए। 50 रन तक पहुंचते पहुंचते इंग्लैंड टीम के सात विकेट गिर गए। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि Zak Crawley 11, Ben Duckett 4, Ollie Pope 3, Joe Root 7, Jonny Bairstow 4, Rehan Ahmed खाता खोले बगैर ही और बेन स्टोक्स 15 रन बनाकर आउट हो गए। तो दोस्तों आपको बताएं कि जडेजा को पांच में विकेट मिले।
और दोस्तों, इंग्लैंड की दूसरी पारी में जडेजा ने पांच विकेट झटके, इंग्लैंड 122 रन पर सिमट गया। बेन फॉक्स और Tom Hartley ने 32 रन की पार्टनरशिप की, लेकिन दोनों ने 16-16 रन बनाकर आउट हो गए। जी हां दोस्तों, दोनों बल्लेबाज 16-16 रन बनाकर आउट हो गए। उनके बाद Mark Wood ने 15 बॉलों पर 33 रन बनाकर टीम का स्कोर 100 रन के पार पहुंचाया। रविंद्र जडेजा ने Mark Wood को पेविलियन भेजा और इंग्लैंड की टीम 122 रन पर सिमट गई। जडेजा ने पांच विकेट लिए। उन्होंने Mark Wood के अलावा Ollie Pope, Joe Root, Jonny Bairstow और बेन फॉक्स को भी आउट किया। जडेजा ने पहली पारी में दो विकेट लिए थे इंग्लैंड के। तो दोस्तों आपको बताएं कि पहले सेशन में भारत ने दो ही विकेट गंवाए। चौथे दिन के पहले सेशन में भारत ने Shubman Gill और Kuldeep Yadav ने 55 रन की पार्टनरशिप की। Shubman Gill इक्यानवे रन बनाकर आउट हो गए। Shubman Gill इक्यानवे रन के निजी स्कोर पर थे तो वो रन आउट हो गए और उनके बाद Kuldeep Yadav भी 27 रन ही बना सके। जी हां दोस्तों, तीसरे दिन का खेल खत्म होने से पहले रिटायर्ड हर्ट हुए Yashasvi Jaiswal शुभमन के विकेट के बाद बैटिंग करने उतरे। उन्होंने सरफराज खान के साथ 50 पार्टनरशिप कर ली। सेशन खत्म होने तक टीम इंडिया का स्कोर 314 रन पर चार विकेट रहा और बढ़त 440 रन की हो गई थी। सेशन में भारत ने 31 ओवर बैटिंग की और 118 रन बनाए। जी हां दोस्तों, दूसरे सेशन में बैकफुट पर इंग्लैंड। दूसरे सेशन में टीम इंडिया ने मैच पर अपनी पकड़ बेहद मजबूत कर ली थी। टीम इंडिया ने 314 रन पर चार विकेट के स्कोर से आगे खेलना शुरू किया। Yashasvi Jaiswal ने दोहरा शतक लगाया और भारत ने 430 रन के स्कोर पर अपनी पारी घोषित कर दी। Yashasvi Jaiswal 214 रन और सरफराज खान अड़सठ रन बनाकर नॉट आउट लौटे और भारत ने भारतीय टीम ने पारी घोषित कर दी। जी हां दोस्तों, पहाड़ जैसे टारगेट का पीछा करने उतरी इंग्लैंड टीम ने नौ ओवर के अंदर दो विकेट गंवा दिए। Zak Crawley 11 और Ben Duckett चार रन बनाकर पेविलियन लौटे। दूसरे सेशन में 24.2 ओवर गेंदबाजी हुई और दो विकेट गिरे और 134 रन भी बने। तो दोस्तों, तीसरे सेशन में इंग्लैंड ऑल आउट हो गई। चौथे दिन के तीसरे सेशन में इंग्लैंड ने 50 रन के स्कोर पर सात विकेट गंवा दिए। Tom Hartley और बेन फॉक्स ने पारी संभालने की कोशिश की, लेकिन वो 16-16 रन बनाकर आउट हो गए। आखिर में Mark Wood ने 15 बॉलों पर 33 रन बनाकर टीम को 100 रन से पार पहुंचाया, लेकिन होम ग्राउंड पर रविंद्र जडेजा ने पांच विकेट झटके और इंग्लैंड की पारी 122 रन पर ऑल आउट कर दी। जी हां, तीसरे सेशन में इंग्लैंड ने 31.2 ओवर बैटिंग कर 104 रन बनाए। तीसरे दिन इंग्लैंड की टीम 319 रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी। Ben Duckett ने एक सौ तिरपन रन की पारी खेली। भारत से Mohammed Siraj ने चार विकेट लिए थे। दिन का खेल खत्म होने तक भारत ने दो विकेट खोकर एक सौ छियानवे रन बना लिए थे। यहां से Yashasvi Jaiswal 104 रन बनाकर रिटायर्ड हर्ट हुए थे। दूसरे दिन टीम इंडिया ने पहली पारी में 445 रन बनाकर ऑल आउट हो गई थी। रविंद्र जडेजा ने 112 रन की पारी खेली और सरफराज खान ने बासठ रन बनाए थे। जी हाँ दोस्तों, इंग्लैंड से मार्क वुड को चार विकेट मिले थे। इंग्लैंड ने अपनी पहली पारी में दो विकेट पर 207 रन बना लिए थे। Ben Duckett 133 और जो रूट 9 रन बनाकर नॉट आउट लौटे दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक। और दोस्तों आपको बताएं कि राजकोट में भारत के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग चुनी। टीम इंडिया ने 33 रन पर तीन विकेट गंवा दिए थे। यहां से रोहित शर्मा और रविंद्र जडेजा ने शतक लगाकर टीम का स्कोर दो से 200 रन से पार पहुंचाया और भारतीय पारी को संभाला। जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार भारत ने यह राजकोट में टेस्ट आज जीत लिया है, चौथे दिन ही जीत लिया और इंग्लैंड को 122 रन पर ऑल आउट कर दिया दूसरी पारी में और भारत ने रन के अंतर से यह सबसे बड़ी जीत दर्ज की। भारत ने यह तीसरा टेस्ट मैच 434 रन से जीता और अगला टेस्ट मैच यानी चौथा टेस्ट मैच 23 फरवरी से रांची में शुरू होगा। जी हां दोस्तों, नई नई अपडेटों के लिए हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार, धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, भारत ने तीसरा टेस्ट बड़े अंतर से जीता। जी हां, भारत ने 434 रन से जीता राजकोट टेस्ट। रन के अंतर से सबसे बड़ी जीत, यशस्वी का दोहरा शतक, Jadeja player of the match. दोस्तों आपको बताएं कि राजकोट में पांच सौ सत्तावन रन के पहाड़ जैसे टारगेट का सामने टीम इंग्लैंड 122 रन पर ही ऑल आउट हो गई। जी हां दोस्तों, भारत ने रिकॉर्ड 434 रन से तीसरा टेस्ट जीता और सीरीज में 2-1 से बढ़त बना ली। चौथा टेस्ट 23 फरवरी से रांची में खेला जाएगा। जी हां दोस्तों, आपको बताएं कि रविंद्र जडेजा ने दूसरी पारी में पांच विकेट लिए। उन्होंने पहली पारी में सेंचुरी भी लगाई। जडेजा ने मैच में कुल सात विकेट लिए और पहली पारी में शतक के बदौलत। और दोस्तों आपको बताएं कि राजकोट में भारत के कप्तान रोहित शर्मा ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग चुनी। टीम इंडिया ने 33 रन पर तीन विकेट गंवा दिए थे। यहां से रोहित शर्मा और रविंद्र जडेजा ने शतक लगाकर टीम का स्कोर दो से 200 रन से पार पहुंचाया और भारतीय पारी को संभाला। जी हां दोस्तों, इस प्रकार भारत ने यह राजकोट में टेस्ट आज जीत लिया है, चौथे दिन ही जीत लिया और इंग्लैंड को 122 रन पर ऑल आउट कर दिया दूसरी पारी में और भारत ने रन के अंतर से यह सबसे बड़ी जीत दर्ज की। भारत ने यह तीसरा टेस्ट मैच 434 रन से जीता और अगला टेस्ट मैच यानी चौथा टेस्ट मैच 23 फरवरी से रांची में शुरू होगा। जी हां दोस्तों, नई नई अपडेटों के लिए हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार, धन्यवाद।